तो भाईयों चलिए सबसे पहले आपको इस टेक्टर की sound testing करवाते हैं और आर्पीम टेस्टिंग करवाते हैं तो भाईयों देखिए क्या सांधार आवाज है डेक्टर की तो आर्पीम देख सकते हैं डिश्टल आर्पीम है किसान भाईयों किसान भाईयों आज हम आईसर टेक्टर सोरूम मा काली इसमाहिल पूर तीसापुर में है भाईयों तो आज की इस वीडियो में हम कंप्लेट रिविव करने वाले हैं आईसर तीन सो तैसर फाइव स्टार निव लांच टेक्टर है भाईयों फाइव स्टार वेरेंट के साथ में तो आप लोग टेक्टर का ओवराल लुक वगारा देख लीजिए तो यहां पर आईसर के साथ में तीन सो तैसर फाइव स्टार की ब्रांडिंग देखने को मिलती है वह भी नए ग्राफिक्स के साथ में और साइलेंसर पर यहां पर जाली दी गई है भाईयों जो की दूसरे सुपर प्लस माडल में नहीं आती है किसान भाईयों फ्रन्ट से देखा जाए तो काफी ज्यादा अट्रेक्टिव टेक्टर बनाया गया है जहां ग्रिल में पहले किया पैच्छा काफी यहां पर स्टाइलिस डिजाइन बनाई गई है और उसी के साथ में कंपनी फिटर बंफर दिया गया है टेक्टर में हैलोजन हेड लेंप दी गई है और आइसर का लोगो यहां पर दिय गई है तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस टेक्टर के एंजन की तो इस टेक्टर में जो आपको एंजन मिलता है तीन स्यलेंडर 36 श्पी का एंजन मिलता है जोकि सिक्पशन का इंजन air भाई अभी आप लोगों को इंजन का लुक वेगारा भी दिखाते हैं तो भाईयों आप लोग देख सकते हैं इस ट्रेक्टर में आपको तीन सेंडर का सिंप्सन S324 इंजन मिलता है जो की तीन स्रेंडर 366 पी के साथ में हैं और 2365 इस ट्रेक्टर के इंजन की उस साइड से भी आप लोगों को दिखा देते हैं तो भाईयों यहां पर माईको बॉस्की इन-लाइन फिल पम देखने को मिल जाती है यह वाटर सेप्रेटर वगएरा देखने को मिल जाते हैं काफी दमदार और टिकाओ इंजन वाईयों स्ट्रेक करें तो आल बात टाइप यहां पर आपको एर किलनर मिलता है जो कि फोर स्टेस के साथ में है फ्यूल टैंक की अगर बात करें तो पैंतालेस लीटर की भाईयों फ्यूल टैंक आपको इस टेक्टर में देखने को मिल जाता है तो भाईयों अब आप लोगों को इस टेक्टर सब्सक्राइब कर लेते हैं इस टेक्टर के ट्रांसमिसन की इंजन के बाद में सबसे महात्रपूर्ण पार्ट जो टेक्टर का है वो ट्रांसमिसन ही होता है खहां पढ़न में यापलों लो और यहें डाया सबसे माधियों अधिक्र सकते हैं कहलते हैं यह मैनों करां़र हैं टुटली आज और और फारवर्ट और दो हो ट्रैक्टर में देखने को मिल जाते हैं और डेस्बोर्ड वगारा देखें तो कुछ इस प्रकार से टेक्टर का डेस्बोर्ड यहां पर देखने को मिलता है और ऊपर बैठने के बाद कुछ इस प्रकार से टेक्टर का विव वगारा निकल के आ जाता है यही साइड में हैंड्रेस देखने को मिलती है और शी के साथ म भाईयों यहाँ पर पीटियो का लीवर देखने को मिलता है इसको आप ऊपर और नीचे करने पर इंगेज हो जाता है और ऊपर करने पर डिसंगेज रहता है भाईयों इस साइड में देखें तो यहाँ पर पोजिसन कंट्रोल लीवर और ड्राफ कंट्रोल लीवर देखने को म आपको मिलती है काफी सांदर लीटस्ट स्टेक्टर में आपको मिलती है बाकी डीलक्स हीट है काफी आराम-दयक कंपर्ट है और प्लेटफॉर्म वगरा काफी अच्छा दिया गया है चड़ने उतरने में कोई भी दिक्कत भाइउ आप आपको स्रेक्टर में नहीं होने वाली है पाइकेंट साइड से आप लोगों को दिखाएं तो यहां पर भाइओं आप लोग देख सकते हैं मीटा कि समें लिफ्ट देखने को मिलती है तो काफी अच्छी जबलदस्त यहां पर लिफ्ट संसिंग आपको देखने को मिल जाते हैं तो भाईं में देखें तो यहां पर इष्टे बार वगएरा दिये गए हैं जो की काफी अच्छी चीच रहती है और यहां पर प्रेसर वारी पाइब दी गई है ट्राली वगएरा को कनेक्ट करने के लिए तो बैकेंड सा गया है और उसी के साथ में यह बॉटल होल्डर भी दिया गया है भाईयों बात की जाए अगर टायर साइज की तो पीछे का टायर कंपनी ने स्टेक्टर में तेरा च्छे ठाइस के दिये हैं और वहीं आगे वाले जो टायर है च्छे सोला के दिये गए हैं तो भाईयों लाश्ट में बात करने अगर इस आइसर 333 हाइव टायर न्यू जो लांच टेक्टर है इसकी कीमत की तो भाईयों यह टेक्टर च्छे लाख 15,000 रुपए में आपको मिल जाएगा जो की कीमत है अपने उत्तर सीता पूडिक्टिक की है बाकी अगर आप अन्य इक्टर से अडिक्टिक से हैं तो थोड़ा बहुत प्राइब में डिफ्रेंस देखने को मिल सकता है तो भाईयों वीडियो गर आप लोगों को अच्छी लगी है तो लाइक करना शेयर करना धन्यवाद फिर मिलते हैं किसी एक नई वीडियो के